नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का अभिनंदन है एनडीसी निःशुल्क क्लासेस में, बहुत बहुत स्वागत है। जय हिंद, वंदे मातरम। तो आज बाबे की बीच, आज बाबा रामदेव जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप सभी का अभिनंदन है। और इस उपलक्ष्य पर यही कहना चाहूँगा कि रामदेव जी महाराज आप सब पर कृपा करें और आपको नियमित अध्ययन करने की जो है शक्ति दे। सिलेक्शन का आशीर्वाद आप अपने आप अगर मेहनत करोगे तो सिलेक्शन ज़रूर ज़रूर होगा ही होगा। चलिए, मैंने आपको अभिधा शब्द शक्ति में बहुत कुछ विशेष बताया था, लक्षणा शब्द शक्ति में भी आपको बहुत कुछ विशेष बताऊंगा। उससे पहले आपको दो चीज़ बता देता हूँ। पहली ये कि टेस्ट सुबह दस बजे अपलोड होना था, लेकिन इंग्लिश में क्वेश्चन वो कन्वर्ट हो रहे थे काफ़ी स्टूडेंट्स के, सबके नहीं हो रहे थे, काफ़ी के हो रहे थे, तो इस कारण से दिक्कत आ रही थी, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व करके लेट तक मैंने अपलोड कर दिया। इसके अलावा जो लाइव विजन वाला मैसेज है वो काफ़ी स्टूडेंट तक पहुंच चुका है और जिन तक नहीं पहुंचा है उन तक भी अब पहुंच जाएगा। लेकिन लाइव विजन में ग्रुप में ऐड करने से कुछ नहीं होगा। मैं रोज़ यहाँ पर बीस नाम लूँगा, अभी एक बार सबको मैसेज चला जाए, बीस स्टूडेंट्स के नाम लूँगा, कभी किसी के कभी किसी के। तो कोशिश ये कीजिएगा कि वो बीस नाम यहाँ पर मौजूद हों। अगर नहीं होगे मौजूद तो मैं वहाँ से आपको रिमूव भी कर दूंगा। उसके बाद आप से मतलब फिर आपको जो है उन एक हज़ार में काउंट नहीं करेंगे। यहाँ नाम लिखे जा रहे हैं, लिस्ट बनाई है कंप्यूटर में कि इन पर मेहनत करनी है, यूँ मान लीजिए आप तो, है ना। बस यही एक अटेंडेंस है और कुछ नहीं है कि हाँ ये बच्चे लाइव पढ़ें। वो इसलिए भी होता है क्योंकि आ, देखते हैं कई बच्चे क्या करते हैं कि आ, जब सिलेक्शन होता है ना तो मतलब ऐसे comment तो हर जगह ही कर देते हैं, सर बहुत बहुत बधाई हो, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं चाहता हूं कि ये वास्तव में दिखा सकें कि हमने एक साधे सब सदे सब साधे सब जाए, एक ही चैनल पर ईमानदारी से मेहनत करते हुए हमने सिलेक्शन हासिल किया है। इसीलिए मैं अक्टूबर के स्टार्टिंग तक आपके लिए फर्स्ट पेपर एक नए अंदाज में लाऊंगा, सेलेक्टेड पढ़ाऊंगा, जो भी मैडम पढ़ाएंगे और जो भी और टीचर्स पढ़ाएंगे सेलेक्टेड पढ़ाएंगे और बढ़िया पढ़ाएंगे। बस ये है, ताकि फर्स्ट पेपर में भी आपको कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आज हम पढ़ेंगे लक्षणा शब्द शक्ति। तो हाँ जी, लक्षणा शब्द शक्ति। देखो, लक्षणा शब्द शक्ति अभिधा में हमने पढ़ लिया था कि कहाँ यमक अलंकार में अभिधा शब्द शक्ति होगी। लक्षणा शब्द शक्ति में हम पढ़ेंगे। अच्छा, वहां मैंने आपको एक ऐसी चीज बताई थी जो आज तक शायद आपने किसी किताब में नहीं पढ़ी हो, और वो था अप्रतित्व दोष के उदाहरणों में भी आपको अभिधा शब्द शक्ति मिल सकती है। जैसे आप लक्षणा शब्द शक्ति पढ़ते हो तो ये कहता है कि वाक्य या कविता में प्रयुक्त किसी शब्द का मुख्य अर्थ या फिर लोक प्रसिद्ध अर्थ जो अभिधा में मेन पार्ट अदा कर रहा था, अथवा शब्दकोशीय अर्थ, ये तीनों ही अभिधा की पहचान है। मुख्य अर्थ, लोक प्रसिद्ध अर्थ और शब्दकोशीय अर्थ, ये तीनों ही अभिधा की पहचान है। लेकिन लक्षणा शब्द शक्ति में इन तीनों इन तीनों में से किसी शब्द का कोई भी अर्थ करने पर कोई ना कोई बाधा उत्पन्न होती है। आप किसी भी तरह से अर्थ निकाल लो, कोई भी शब्द आ गया, उस शब्द का आपने चाहे मुख्य अर्थ निकाला, चाहे आपने लोक प्रसिद्ध अर्थ निकाला, चाहे शब्दकोशीय अर्थ निकाला, लेकिन आपको बाधा उत्पन्न होगी। एवं उसके बाद उस शब्द से संबंधित कोई अन्य अर्थ ग्रहण करने पर वाक्य का पूर्ण भाव स्पष्ट हो जाता है, तो वहां, वहां वह शब्द लाक्षक शब्द कहलाता है और उसके द्वारा प्रकटित अर्थ जो आरोपित अर्थ कहलाता है वो उस शब्द की शक्ति को लक्षणा शब्द शक्ति कहते हैं। समझ गए बात आप? तो इसको पहले थोड़ा सा सरल तरीके से समझते हैं, क्योंकि बहुत से कमेंट्स ऐसे भी आते हैं, सर हम पहली बार पढ़ रहे हैं काव्य शास्त्र तो हमें समझ आ जाएगा। एक बात और बता दूं, अगर किसी को भी अभिधा शब्द शक्ति 25% भी समझ आ गई है ना, यानी वो बहुत इंटेलिजेंट स्टूडेंट है। आपको ऐसा कैसे? बिल्कुल, ये हिंदी का सबसे कठिन टॉपिक है, ये काव्य शास्त्र का सबसे कठिन टॉपिक है ये शब्द शक्ति। लोग है ना अलंकार रस को बोलते हैं, मैं रियल बता रहा हूँ, सबसे कठिन टॉपिक है। और अगर इससे भी कठिन टॉपिक अगर बात करूं तो काव्य गुण जो है ना वो कठिन टॉपिक है। लोग क्या है कि हम पढ़ाते हैं तब ये होता है कि म-, श्रुति मधुरता वगैरह वगैरह, ये सुनने में मधुर लगता है, उसमें मूर्धन्य वर्ण होते हैं, ये इसमें लकड़ी जिस प्रकार अग्नि को पकड़ लेती है उसी प्रकार हम प्रसाद गुण के अर्थ पकड़ ले, ये सब बातें अच्छी है। लेकिन सबसे कठिन टॉपिक तीन ही मानता हूँ, रीति, गुण को तो एक ही मानता हूँ, और एक शब्द शक्ति, बस ये दो टॉपिक ही मानो वैसे देखा जाए तो ये कठिन है। इसलिए 25% भी अगर आपको समझ आए, दूसरी बार क्लास देखो ये 50% हो, हो जाएंगे, ठीक है। तो हम बात करते हैं लक्षणा शब्द शक्ति पे। लक्षणा शब्द शक्ति कहती है कि जब आपको, आपने कोई पंक्ति पढ़ी, तो जब आपने पंक्ति पढ़ी तो पंक्ति पढ़ते ही जो आपने सोचा कि यार इस शब्द का मुख्य अर्थ तो ये निकल रहा है, तो ये बात है क्या, लेकिन अर्थ आप नहीं ले पाए। आपने उसके मुख्य अर्थ से अर्थ लेने का प्रयास किया लेकिन अर्थ आपको नहीं मिला। आपने सोचा इसका शब्दकोशीय अर्थ क्या होगा, शब्दकोशीय अर्थ से अर्थ लिया तब भी पार नहीं पड़ी। आपने इसका लोक प्रसिद्ध अर्थ लिया तब भी पार नहीं पड़ी। यानी आपके मुख्यार्थ में क्या उत्पन्न हुई, बाधा उत्पन्न हुई। और बाधा उत्पन्न होने से आपने क्या किया, उसका कोई अन्य अर्थ ग्रहण करने का प्रयास किया। जैसे ही उसका अन्य अर्थ ग्रहण किया आपका अर्थ स्पष्ट हो गया। इसका मतलब वहां शब्द शक्ति है। जैसे यहां पर है मोहन गधा है, एक नॉर्मल बात है, मास्टर जी कहते हैं छोरा तू गधो हैगी, है ना, तो मास्टर जी कह देते हैं ऐसे, अर्थात क्या यहां पे मोहन एक इंसान है, वो गधा हो सकता है? इम्पॉसिबल चीज है। गधा एक चार टांगों का जानवर है, है ना, लेकिन मोहन तो गधा नहीं सकता। इसका मतलब ये हुआ कि अच्छा, इसका चाहे लोक प्रसिद्ध अर्थ ले लो, चाहे मुख्य अर्थ ले लो, चाहे फिर शास्त्रीय अर्थ ले लो, कैसा भी अर्थ ले लो, लेकिन ये गधा नहीं हो सकता। इसका मतलब हमने इसका अन्य अर्थ ग्रहण किया लिया, एक अन्य अर्थ लिया, और अन्य अर्थ ये लिया कि यहां पर ये जो गधा का मतलब बेवकूफ कहने की कोशिश की जा रही है। क्या कह-, कहने की कोशिश की जा रही है? बेवकूफ कहने की कोशिश की जा रही है। अच्छा, लक्षणा में जो भी हमने अन्य अर्थ लिया उसके पीछे दो कारण होते हैं।
आप जो मुख्य अर्थ, शास्त्रीय अर्थ वगैरह नहीं निकलता तो आप जो अन्य अर्थ लेते हो ना, उसके पीछे दो कारण होते हैं, या तो रूढ़ी, कोई रूढ़ी, कोई परंपरा, और या फिर कोई प्रयोजन होता है उसके पीछे। तो दो कारणों से लिया जाता है। अब हम देखेंगे कि ये कौन सा है। तो अन्य अर्थ लिया हमने बेवकूफ। ऐसे ही राधा तो निरी गाय है, क्या राधा गाय हो सकती है? नहीं, बिल्कुल नहीं हो सकती। लोक प्रसिद्ध अर्थ ले लो, शास्त्रीय अर्थ ले लो, कैसा भी अर्थ ले लो। तो इसका मतलब ये कहना चाहता है कि भाई राधा जो है वो बहुत ही सीधी सादी है। क्या है? सीधी सादी है, है ना, सीधी सादी। तो इस कारण से यहाँ पे लक्षणा सप्तशक्ति होती है। लक्षणा सप्तशक्ति के लिए तीन बातें ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। पहली, सबसे पहले आप जब कोई पंक्ति पढ़ोगे तो मुख्य अर्थ में बाधा उत्पन्न होगी, वहीं समझ जाओ कि यह अभिधा तो नहीं है, क्योंकि अभिधा में मुख्य अर्थ में कभी बाधा पड़ती ही नहीं है। दूसरा, आपने मुख्य अर्थ से संबंधित कोई अन्य अर्थ ग्रहण किया, यानी आप मुख्य अर्थ से संबंधित कोई अन्य अर्थ ग्रहण करने का प्रयास जरूर करेंगे, और उस अन्य अर्थ को ग्रहण करने के पीछे कोई ना कोई या तो रूढ़ी या फिर कोई ना कोई प्रयोजन होगा ही होगा। आपने अगर मान लो उसका कोई भी अन्य अर्थ ग्रहण किया है, तो यानी जैसे मान लो एक छोटा सा मैं उदाहरण बताता हूं आपको। मान लो आपके मोहल्ले में, आपके मोहल्ले में कोई मकान बन रहा है, ठीक है, और मकान बन रहा है वो पिछले तीन साल से बन ही रहा है, तो आप वहाँ निकलते आते जाते देखते हो कि मकान बनता है। एक दिन आप उसके पास खड़े हुए और खड़े होकर पूछा, भाई साहब आपका ये ताजमहल कब तक तैयार हो जाएगा? यानी आपने क्या कहा कि भाई साहब, भाई साहब आपका यह ताजमहल कब तक तैयार हो जाएगा? क्या पूछा? भाई साहब आपका ये ताजमहल कब तक तैयार हो जाएगा? अब आपने पूछा क्या मुझे बताओ वहां पे वो ताजमहल बन रहा था क्या? बोला नहीं बन रहा था। तो फिर वो क्या बन रहा था? वो तो साहब मकान बन रहा था। तो इसका मतलब इस मकान को जो ताजमहल कहा गया उसके पीछे या तो रूढ़ी कारण था या प्रयोजन। रूढ़ी नहीं था, उसके पीछे कोई ना कोई प्रयोजन था। प्रयोजन क्या हो सकता है कि ताजमहल को बनने में बनने में भी बहुत लंबा समय लगा था और ताज मतलब ताजमहल को बनने में बहुत समय लगा था और इस मकान को बनने में भी बहुत समय लग रहा है। जैसे यार तेरा काम हो गया, अच्छा एक बात बता, ये तेरा संविधान तो कब तक तैयार कर लेगा? क्या वास्तव में वो संविधान लिख रहा है? नहीं लिख रहा है। तो फिर आपने उसे संविधान क्यों कहा? संविधान को बनने लिखने में काफी समय लगा और तू भी जो लिख रहा है मतलब संविधान की तरह इतना मोटा सारा लिख रहा है, तू लिख क्या रहा है? समझ रहे बात? तो हम जो इस प्रकार से ताना देते हैं ना, ये इसके पीछे या तो रूढ़ी होती है या फिर होता है प्रयोजन, कोई ना कोई कारण जरूर होगा।
अब बात करते हैं, सबसे पहले इस लक्षणा सप्तशक्ति के भेदों को समझना बहुत जरूरी होता है। बल्कि मैं आपको इस पेज पर जो समझाने जा रहा हूं ना, उस पेज के बाद रिवीजन में इतनी आसानी होती है आप यकीन नहीं करेंगे। आप देखो, सबसे पहले लक्षणा सप्तशक्ति के भेद जब पढ़ते हैं तो लक्षणा सप्तशक्ति के दो भेद होते हैं। एक होती है, अभी हमने पढ़ा, एक तो कारण होता है रूढ़ा लक्षणा और दूसरा कारण होता है प्रयोजनवती। रूढ़ा लक्षणा और प्रयोजनवती। रूढ़ी लक्षणा यानी उसके पीछे कोई ना कोई रूढ़ कारण है जो लंबे समय से बोले जाने के कारण वो क्या हो गया, रूढ़ हो गया उस चीज के लिए। ठीक है, जैसे आ, चलो जैसे वाले तो हम बाद में बताएंगे, आपको इसमें ध्यान रखना है। देखो, जितने भी मुहावरे हैं, जितने भी मुहावरे हैं, लोकोक्तियां हैं, जितने भी मुहावरे और लोकोक्ति हैं, सारे के सारे किसमें आते हैं, रूढ़ा लक्षणा में आते हैं। कोई भी मुहावरा या कोई भी जो आ, लोकोक्ति है वो सारी की सारी किसमें आएगी, रूढ़ा लक्षणा में आएगी। क्योंकि हम जैसे बोलते हैं कि नौ दो ग्यारह होना, नौ दो ग्यारह होना यानी अक्सर हम भाग जाने के लिए एक लाइन यूज करते हैं कि नौ दो ग्यारह होना, और नौ दो ग्यारह बोलते ही तुरंत सामने वाला समझ जाता है कि वो भागने की बात कर रहा है। जितने भी मुहावरे लोकोक्तियां सारे रूढ़ा लक्षणा में आते हैं। पहला भेद तो ये होता है, इस पर विस्तार से बात करेंगे, लेकिन शॉर्ट में आपको रिवीजन कितना बेस्ट हो सकता है वो आपको समझाने का प्रयास है। उसके बाद होता है प्रयोजनवती। ठीक है, अब यानी जो भी आप दूसरा कारण कहोगे किसी को, तो अगर मान लो कोई लंबे समय से कोई चीज रूढ़ नहीं हुई है तो उसका मतलब आप कोई ना कोई प्रयोजन के तहत कहोगे। अब प्रयोजन किसी भी प्रकार का हो सकता है, आपका अच्छा प्रयोजन भी हो सकता है, आपका बुरा प्रयोजन भी हो सकता है, आप तुलनात्मक रूप से भी कह सकते हो, आप और किसी भी रूप से कह सकते हो। तो प्रयोजनवती लक्षणा जो होती है उसके दो भेद माने जाते हैं, एक गौणी और एक शुद्ध। ध्यान से समझना। अब आप देखो सर प्रयोजनवती तो बताओ पहले, जरूरत ही नहीं है, आप गौणी और शुद्धा को समझोगे तो ऑटोमेटिकली समझ आएगी। गौणी लक्षणा, गौणी लक्षणा को अगर आप समझना चाहते हो तो आप इतना ध्यान समझ लो, उपमेय प्लस उपमान, सारा यही खेल है। क्या खेल है? उपमेय और उपमान का खेल है। यानी गौणी लक्षणा में उपमेय उपमान दोनों आएंगे। यानी और सर सरल तरीके से आप बताओ, बताता हूं। अगर आपको रूपक अलंकार का कोई भी उदाहरण दिखे, कौन सा अलंकार का? रूपक अलंकार का कोई उदाहरण दिखे, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, उदित उदयगिरि मंच पर रघुवर वाल पतंग, कोई भी रूपक अलंकार का उदाहरण दिखे, समझ जाओ इसका, इसमें कौन सी शब्द शक्ति होगी? सारोपा, सरूपक। सारोपा का मतलब होता है सधन रूपक, अर्थात <clears throat> रूपक सहित। उसके बाद होती है साध्यवसाना। साध्यवसाना में क्या होता है? अब मान लो रूपक में तो क्या होता है, उपमेय और उपमान पर आरोप प्रत्यारोप चलता रहता है। इसमें क्या होता है? इसमें केवल उपमान होता है, केवल उपमान आएगा, यानी उपमेय मौजूद नहीं होगा। अगर किसी वाक्य में उपमेय और उपमान दोनों है तो वहां पर कौन सी है? सारोपा लक्षणा है। केवल उपमान है अगर, यानी मैं इसे कह सकता हूं कि केवल उपमान, यानी जो आप लुप्तोपमा पढ़ते हो, क्या पढ़ते हो? लुप्तोपमा, तो वो किसमें आती है? वो साध्यावसाना में आती है। लुप्तोपमा का कोई भी अलंकार होगा जिसमें उपमेय नहीं होगा, केवल उपमान होगा, वहां क्या आएगी? साध्यावसान आएगी। एक बार समझना, इस, इनका सारा विस्तृत पढ़ेंगे अपन। उसके बाद अपन देखते हैं शुद्धा लक्षणा। ये होता है शुद्धा लक्षणा। शुद्धा लक्षणा में क्या होता है कि कोई ना कोई मतलब तुलना वगैरह जो होती है ना, आ, शुद्धा लक्षणा। देखो अब इसको यूं बताऊं मैं आपको, आ, जैसे ये प्रयोजनवती लक्षणा को पहले एक बार चीज समझते हैं, प्रयोजनवती लक्षणा को समझने का प्रयास करते हैं। देखो प्रयोजनवती में गौणी लक्षणा को हो गया, वो संबंध हो गया, ठीक है। प्रयोजनवती को समझने का प्रयास करते हैं। प्रयोजनवती में क्या होता है, जहां मुख्यार्थ में बाधा उत्पन्न होती है, जैसे बाले प्रवेश कर रहे हैं वगैरह सारी चीजें होती है। आ, सीधा मैं शुद्धा ही समझाता हूं, वरना फिर आप कंफ्यूज जाओगे, ठीक है। शुद्धा लक्षणा में क्या होता है, इसमें आप यूं चीज समझो, मैं आ, आ, बहुत सरल तरीके से बताता हूं, बत, बताऊंगा बताऊंगा, चलो मैं ये बता रहा हूं, ठीक है। देखो इसमें क्या होती है, मुख्यार्थ में बाधा उत्पन्न होती है। क्या उत्पन्न होती है? मुख्यार्थ में बाधा उत्पन्न होती है। किसमें? ये होती है शुद्धा लक्षण। अब मुख्यार्थ में बाधा उत्पन्न हुई, लेकिन इसमें एक चीज ध्यान रखने लायक है कि उपादान लक्षणा जो होती है, इसमें उपादान लक्षणा जो होती है, इसमें मान लो, जैसे मान लो कोई उदाहरण होता है, जैसे सारा घर तमाशा देखने लग गया। क्या उदाहरण दिया? सारा घर तमाशा देखने लग गया। तो जिस शब्द को हम पकड़ के चलते हैं या जिस शब्द से कोई संबंध होता है, सारा घर, तो इसमें सारा घर, क्या घर तमाशा देखेगा कि नहीं देखेगा? बोला सर घर कैसे तमाशा देख सकता है? नहीं देख सकता ना, ठीक है। इसका मतलब कहना क्या चाह रहा है कि सारे घर के लोग तमाशा देखने लग गए। तो हम इसका जब इसकी व्याख्या करेंगे तो सारे घर के लोग इस तरह से आएगा, यानी मुख्यार्थ में बाधा तो उत्पन्न हुई, लेकिन जब इसकी व्याख्या करेंगे तो जो मुख्यार्थ होगा ना वो कभी भी वहां से हटेगा नहीं, उसे हम इग्नोर नहीं करेंगे, उसे डिलीट नहीं करेंगे। यानी सारे घर के लोग, तो सारा घर हटा तो नहीं ना। इसमें क्या होता है लक्षणा लक्षणा में, इसमें जब यूं होता है कि जैसे आज तो विषधर मार डालता, आज दो विषधर मार डालता। अब यहां पर क्या होगा कि मान लो मैंने कहा आज तो वो शैतान मिल गया था, ध्यान से समझना, मान लो किसी से कोई रुपए उधार मांग रहा है, किसी से कोई रुपए उधार मांग रहा है और वो रुपए देने से बच रहा है, ध्यान से समझना मेरी बात को, आपको लक्षणा लक्षणा समझ आ जाएगी, ठीक है। तो वो रुपए देने से बच रहा है, एक मार्केट गया, मार्केट में एकदम से जो रुपए मांग रहा था वो मिल गया। वो बोलता है कि तू अब बता, तू फोन ही नहीं उठा रहा, रुपए लेने वाले टाइम तो तू कैसा था, आज तो रुपए देने के लिए तुम फोन नहीं उठा रहे, घर पे मिल नहीं रहे, ठीक है। तो वो ऐसे ही मारो, मतलब जैसे तैसे चापलूसी करके वापस घर आता है। घर आते ही वो घर पे किसी को कहता है कि आज तो मार्केट में शैतान मिल गया। क्या वास्तव में शैतान मिला था? नहीं मिला था। तो हमने वहां शैतान की जगह सीधा किसको संबोधित किया? हमने शैतान की जगह, हाँ सही है ना, सोलह बारह क्लास सही चल रही है, ओके। तो हमने शैतान की जगह किसको संबोधित किया? उधार मांगने वाले। तो वहां से शैतान शब्द को बिल्कुल हटा दिया, बल्कि सीधा क्या कहा कि उधार मांगने वाला मिल गया। बात समझ आई? तो वहां पर क्या होता है, लक्षणा लक्षणा में क्या होता है, जो शब्द संकेत करता है ना वो पूरा हट जाता है और वहां कोई ना कोई दूसरा शब्द आ जाता है। क्या आ जाता है? कोई ना कोई दूसरा शब्द आ जाता है। जबकि उपादान लक्षण में यह हो जाए ना कि जो मुख्यार्थ होता है जहां बाधा हुई वो साथ में रहता है, जैसे सारा घर तमाशा देखने लगे तो घर नहीं बल्कि घर के लोग, तो घर हटेगा नहीं, वहीं पर रहेगा, इसमें हट जाता है। अब इसकी थोड़ी व्याख्या पे देखते हैं। लक्षणा सब शक्ति के भेद। सबसे पहले हम पढ़ेंगे रूढ़ा लक्षणा। रूढ़ा लक्षणा क्लास चल रही है भाई, ओके ठीक है। रूढ़ा लक्षणा, जब किसी रूढ़ी या प्रचलन के कारण मुख्यार्थ को छोड़कर कोई अन्य अर्थ ग्रहण किया जाता है तब वहां रूढ़ा लक्षणा मानी जाती है। ध्यान से समझना, जो चीज किसी के लिए रूढ़ हो चुकी है वो सारी इसमें आएगी। जैसे राजस्थान वीर है, क्या राजस्थान वीर हो सकता है क्या? बोला सर बिल्कुल नहीं हो सकता राजस्थान वीर। तो फिर तो ये एक बात रूढ़ी के कारण है, मतलब बहुत लंबे समय से ऐसा कहा जाता है कि राजस्थान वीर है। यहां पे कहने का मतलब क्या हुआ, राजस्थान, राजस्थान के लोग, राजस्थान के लोग वीर हैं, ठीक है। महाराष्ट्र साहसी है, तो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के लोग साहसी हैं, महाराष्ट्र के लोग साहसी हैं। बात समझ आ रहे हैं? इस तरह से ध्यान से समझना, क्योंकि गड़बड़ हो, अगर एक बार समझ, गड़बड़ हो गई तो गड़बड़ हो जाती है। मुंह पर ताला लगा लो, तो क्या कोई मुंह पर ताला लगा सकता है? नहीं, लेकिन अक्सर मुहावरा यूज किया जाता है मुंह पर ताला लगा लो, इसका मतलब ये होता है कि या तुम थोड़ा सा चुप बैठ जाओ।
भाग जग्यो उमगो उर आली, उदय भयो है अनुराग हमारो। तो ये जो भाग्य जगना, ये एक पंक्ति आती है भाग्य जगना, क्या कभी भाग्य जो है वो जग सकता है? बोला सर बिल्कुल नहीं जग सकता, लेकिन ये एक मुहावरा है कि भाग्य जगना यानी घर में खुशियां ही खुशियां आ जाना। जैसे मान लो और हमने एक उदाहरण ले लिया और हमने ले लिया कि पुलिस को देखते ही, पुलिस को देखते ही चोर नौ दो ग्यारह हो गया। तो यहां पे ये क्या है? बोला सर ये तो बिल्कुल लक्षणा सप्तशक्ति का उदाहरण है, रूढ़ा लक्षणा। ऐसे ही मैं एक उदाहरण और बता सकता हूं आपको, वो उदाहरण इस प्रकार से है, वह हवा से बातें कर रहा था। अब कोई व्यक्ति हवा से बातें कैसे कर सकता है? हवा से बातें करते हुए देख लोगे तो आप उसके पास थोड़ी रुकोगे, बिल्कुल नहीं रुकेंगे सर। हवा से बातें कर रहा था, इसका मतलब हुआ कि वो बहुत तेज स्पीड से दौड़ रहा था। तो हवा से बातें करना या फिर मान लो नौ दो ग्यारह हो जाना, ये सारे क्या चीज हैं। इसके अलावा जैसे मान लो एक आपने, मैं पद्य का उदाहरण बताता हूं, आपने तुलसीदास जी वाला पढ़ा होगा, आगे बढ़ गावे बढ़ वागी, आगे बढ़ बढ़ वागी, बड़ी है आगी पेट की, बड़ी है आगी पेट की। ये जो उदाहरण है, आगे बढ़ वागी बड़ी है आगी पेट की, आपने तुलसीदास जी के बारहवीं क्लास में लगते हैं। तो यानी पेट की आग सबसे बड़ी आग, क्या पेट की भी कोई आग हो सकती है क्या? बिल्कुल नहीं हो सकती है, है ना। पेट में, पेट में कैसे आग लग सकती है? तो यहाँ पेट में आग लगना ये भी अपना आप एक मुहावरा है। पेट में आग लग जाने का मतलब है मुझे भूख लग चुकी है, अरे मेरे पेट में आग लगी हुई है फटाफट लेकर आ, इसका मतलब हुआ कि मुझे भूख लगी है। तो इस प्रकार के सारे उदाहरण किसमें आते हैं? इसी में आते हैं। समझ गए बात आप? ये होती है रूढ़ा लक्षणा। क्या होती है? रूढ़ा लक्षणा। इसी के अलावा जैसे एक उदाहरण और बताऊं आपको तो मैं आ, एक आपने सुना होगा, विद्युत की इस चकाचौंध में, विद्युत की इस चकाचौंध में दीपक की लो रोती है। क्या दीपक की लो जो है वो रो सकती है? दीपक की इस चकाचौंध में दे, दीप, विद्युत की इस चकाचौंध में देख दीपक की लो रोती है, अरे हृदय को थाम, अरे हृदय को अरे हृदय को थाम। विद्युत की इस चकाचौंध में दीपक की लो रोती है, अरे हृदय को थाम। महल के लिए, महल के लिए झोंपड़ी बली होती है। अब देखो इसमें लक्षणा तो है, लेकिन इसमें दो तीन लक्षणा के भेद एक साथ हैं, एक साथ है। हम सिर्फ बात करते हैं विद्युत की चकाचौंध में दीपक की लो रोती है, यहां पर आपको रूढ़ा लक्षणा जरूर मिल सकती है, इसके अलावा कहीं पर भी आपको रूढ़ा लक्षणा नहीं मिलेगी, क्योंकि लो कभी कैसे रो सकती है, दीपक की लो रो ही नहीं सकती। दीपक की लो रोने का मतलब, आ, मतलब एक तरह से वो बुझ जाएगी, भाई यही होगा ना यहाँ पे। लेकिन सर झोंपड़ी बली होती है, यहाँ पर तो हमने कोई दूसरे उदाहरण में ये देखा है, बिल्कुल ये दूसरे उदाहरण में, इसीलिए ज्यादातर उसी उदाहरण में यूज होता है। तो सर ये यहाँ पर कौन सी शब्द शक्ति होगी उस पर हम अभी चर्चा करेंगे। एक मैं और बताता हूं, देख मुझे उस दृष्टि से, देख मुझे उस दृष्टि से। देखो एक, एक चीज मैं बताता हूं कि कई बार क्या होता है कि क्लास आपको ऐसा लगता है, आ, एक रुको, देख मुझे उस दृष्टि से जो मार खा रोई नहीं, देख मुझे उस दृष्टि से जो मार खा रोई, देखा मुझे, देख नहीं देखा होगा, हाँ ठीक है देखा। हाँ कई बार क्या होता है आपको ऐसा लगता है कि सर ना क्लास बोरिंग करी, क्योंकि ऑनलाइन पढ़ना अक्सर जब आप पूछते हो ना कि सर ऑनलाइन बेस्ट है ऑफलाइन बेस्ट है, ऑफलाइन में थोड़ी चर्चा ज़्यादा हो जाती है, एकदम आई टू आई कॉन्टैक्ट होता है, किस कौन कितना पढ़ रहा है, किसी का ध्यान कहाँ है, सब कुछ मायने रखती है। तो offline is better than online, इसमें कोई संदेह नहीं। लेकिन एक बात बताता हूँ, ऑनलाइन इज मतलब टू टफ, मतलब ऑनलाइन पढ़ना अपने आप में बहुत मुश्किल काम है ऑफलाइन से। कैसे? ऑफलाइन में सारी जिम्मेदारी टीचर की होती है, ऑनलाइन में जिम्मेदारी आप ही टीचर हो और आप ही स्टूडेंट हो। आपको मतलब वो वीडियो आगे रख के बैठना है, ये आपके लिए बहुत मुश्किल कार्य हो जाता है, क्योंकि एक जब तक क्या आता है ना कि पन्ना जब तक पन्ने पे वजन नहीं रखा जाएगा पेज पर, तब तक वो फड़फड़ाएगा। ठीक ऐसे स्टूडेंट होता है, आपको लगता है अरे यार सर तो ये बाद में देख लूंगी, सर को कौन सा पता चल रहा है, एक बार हमने दो तीन comment कर दिए, तो इससे क्या होता है। और दूसरा क्या होता है, हम, हम भी कई बार टॉपिक में इतने चले जाते हैं कि टॉपिक कठिन होता है, निश्चित रूप से कठिन क्लास है, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो ये होता है कि चलो इसको मतलब क्लास से भटके नहीं हम, है ना, और हर स्टूडेंट तक पहुंचने का प्रयास करें। तो इसमें हम कोई ना तो हास्य बात कहते हैं ना कोई ऐसी कोई बात कहते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता भी है। तो आप लोगों के लिए वैसे ही बहुत कठिन कार्य है कोच, लेकिन आप याद रखें कि आपको क्लास कभी बोरिंग लगेगी, कभी बहुत अच्छी लगेगी, कभी कोई अच्छी पंक्ति सुनने को मिलेगी, कभी कुछ होगा, लेकिन कभी एकदम सीरियस क्लास चलेगी। लेकिन किसी भी कंडीशन पे आपको क्लास को ऐसा नहीं कि बाद में देख लूं, आप उसे पूरा देखो, उसे समझ नहीं आए तो उसे बाद में एक बार स्पीड से और देखो, फिर समझ नहीं आए उसे बाद में दो की स्पीड से और देखो, लेकिन आप क्लास देखने का प्रयास करें। क्योंकि कई बार मैं, मैं भी कहना भूल जाता हूँ कि भाई कितने स्टूडेंट लाइव है, है तो हैं, पढ़ना चाहते हैं, केवल लाइव विजन में शामिल नहीं होना होता। अभी तक तो तीन चार स्टेप में बताऊंगा वास्तव में पढ़ने वाले स्टूडेंट कौन है, समझ गए। तो देखा मुझे उस दृष्टि से जो मार खा, देखो सबसे बड़ी बात तो यह है ना तो दृष्टि जो है वो मार खा सकती है और ना ही वो मार खाकर क्या कर सकती है, रो सकती है। तो यहां पर ये पंक्ति भी जो है वो किसकी है, रूढ़ा लक्षणा की है। किसकी है? रूढ़ा लक्षणा की। और रूढ़ा लक्षणा के इतने उदाहरण खूब हैं कि आप यूं समझ जाओ कि मुहावरे लोकोक्तियां जितनी हैं, जैसे एक बात और एक उदाहरण मुझे और याद आ गया, कौन सा उदाहरण याद आ गया, जैसे आपने सुना होगा दृग उर्झत टूटत कुटुंब, है ना, जुरत चतुर यह प्रीति, इस प्रकार का ये उदाहरण और पढ़ा होगा आपने। तो मुझे एक बात बताओ, ये जो आया है यहाँ पर दृग उर्झत टूटत कुटुंब, एक बात बताओ, आंखें उलझना, दृग यानी नेत्रों का उलझना, ये एक तरह से मुहावरा है। तो मुहावरा है तो इसका मतलब क्या होना भाई, प्रेम होना, ये क्या होगा इसका मतलब? तो आप अगर पंक्ति पढ़ोगे तो आपको ऐसा लगेगा, जैसे मान लो आ गया कि हमारे हरि हारिल की लकड़ी, सूरदास जी का गया हमारे हरि हारिल की लकड़ी, तो हारिल की लकड़ी आते ही पता लग गया ये लोकोक्ति है, लोकोक्ति है तो बात ही खत्म हो गई, बात ही खत्म हो गई। वहां पर कौन सा होगा, वहां पर अपने आप क्या हो जाएगा, रूढ़ा लक्षण हो जाएगा। कहीं पर मुहावरा है, लोकोक्ति है, या फिर आप भाग जग्यो। इसके अलावा देखो एक चीज और बताता हूं आपको, जैसे भाग जग्यो, ये भाग्य जगना, क्या भाग कभी जग, जगते हैं क्या? एक तरह से ये मानवीकरण सा लग रहा है, क्या लग रहा है, एक तरह से मानवीकरण सा लग रहा है। तो ऐसी कंडीशन पे भी जैसे मान लो माती थाप हवा की पड़ती, पेड़ों की बज रही ढोलकिया, क्या कभी पेड़ ढोलक बजा सकते हैं क्या? नहीं बजा सकता ना। तो कई बार मानवीकरण भी इस प्रकार से हो जाता है, है ना। आ, तो उससे ऐसा लगता है कि, लेकिन मानवीकरण पर ज्यादा नहीं उलझेंगे, क्यों मानवीकरण इस तरह होता नहीं। मैं तो कुछ उदाहरण, भाग्य का जगना, तो आप तो यूं समझ सकते हो कि मुहावरे लोकोक्तियां मोस्टली मुहावरे लोकोक्ति या फिर कोई रूढ़ी प्रचलन कि भारत ने पाकिस्तान को रौंद दिया, इसका मतलब हो गया कि भारत ने पाकिस्तान को हरा दिया। ये चीजें होती है, किसमें होती है? रूढ़ा लक्षणा। अब होती है प्रयोजनवती लक्षणा। प्रयोजनवती लक्षणा में क्या होता है कि जहां मुख्यार्थ में बाधा उत्पन्न होगी, ध्यान से समझना, उत्पन्न होने पर मुख्यार्थ से संबंधित अन्य अर्थ किसी प्रयोजन की सिद्धि के लिए लिया जाता है। जैसे मतलब सबसे पहले एक उदाहरण आया, श्वेत दौड़ रहा है, लेकिन जैसे ही मुख्यार्थ में बात हुई है कि भाई श्वेत कैसे दौड़ सकता है, यानी सफेद रंग कैसे दौड़ सकता है, तो इसका मतलब साले नहीं भाले होगा, क्या टाइप किया है, श्वेत दौड़ रहा है, इसका मतलब ये हो गया कि श्वेत दौड़ रहा है, सफेद दौड़ नहीं सकता, तो बाधा उत्पन्न हुई, बाधा उत्पन्न हुई तो हमने देख उससे एक अन्य अर्थ ग्रहण किया कि सफेद यानी किसी सफेद रंग के घोड़े की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? घोड़े की बात हो रही है। भाले प्रवेश कर रहे हैं, यानी भाले लिए हुए, भाले लिए हुए सैनिक जो है प्रवेश कर रहे हैं, तो यानी किसी न किसी प्रयोजन की सिद्धि के लिए ये वाक्य कहे जाएंगे। अब सर ये तो हुई प्रयोजन की बात, लेकिन प्रयोजन भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है गौणी लक्षणा और एक होता है शुद्धा लक्षणा। कौन सा होता है? शुद्धा लक्षणा। सबसे पहले बात करते हैं गौणी लक्षणा की, ध्यान से समझना। गौणी लक्षणा जो होती है प्रयोजनवती का पहला भेद है गौणी लक्षणा। गौणी लक्षणा में क्या होती है कि लक्षणा सप्तशक्ति में लक्ष्यार्थ से संबंध होता है। अब आप इसमें गौणी लक्षणा में क्या है, कुछ संबंध होते हैं, कुछ संबंध होते हैं, उससे पता लगाया जाता है गौणी। या तो उनमें समानता का संबंध होगा, या उनमें आधार आधे का संबंध होगा, या उनमें सामीप्य का संबंध होगा, या वैपरीत्य का, या कार्य कारण का, या तारतम्य, या अंगा, ये कुछ संबंध होंगे। सर ये किस प्रकार के होते हैं अभी बात करेंगे। आप ये गौणी लक्षणा के भेद बता रहा हूं। अब देखो इसमें यहीं से एक चीज क्लियर कर लो कि अगर वहां पर सादृश्य का संबंध हुआ, किसका संबंध हुआ? सादृश्य का संबंध हुआ, तो वहां पर सारोपा होगी। कौन सी होगी? सारोपा होगी। सादृश्य का संबंध हुआ तो वहां पर सारोपा होगी, और बाकी कोई सा भी संबंध हो गया, बाकी कोई सा भी संबंध हो गया, चाहे ये और ये दोनों, इधर ये और इधर ये, ये अगर संबंध हुआ तो ये कौन सा हो जाएगा? साध्यवसाना का संबंध हो जाएगा। बात समझ आई? गौणी लक्षणा में जो होते हैं वो इतने प्रकार के संबंध होते हैं, उनमें सादृश्य संबंध केवल सारोपा में होता है और साध्यवसाना में बाकी सारे संबंध होते हैं। इसमें इनमें से जहां पर मुख्य अर्थ की बाधा उत्पन्न होने पर सादृश्य संबंध के सादृश्य संबंध के आधार पर अर्थात समान रूप गुण या धर्म के द्वारा जो अन्य अर्थ ग्रहण किया जाता है तो वहां गौणी लक्षणा होती है। सामान्यतः रूपक और लुप्तोपमा के अलंकार पदों में क्या होती है? गौणी लक्षणा होती है। दोनों में क्या होती है? गौणी लक्षणा होती है। कहां पर होती है? रूपक या फिर लुप्तोपमा में जो है गौणी होती है। क्या कहा है? गौणी का है। बात को समझ लेना, क्या कहा है यहां पर? गौणी लक्षणा के बारे में कहा है, ठीक है ना। अब गौणी में जब हम पढ़ेंगे रूपक तो वहां केवल आ जाएगी सारोपा, और जब हम पढ़ेंगे लुप्तोपमा तो वहां आ जाएगी साध्यवसाना।
अभी देखो, जैसे हमने कहा मुख चंद्र है, कि मुख जो है यानी मुख रूपी चंद्रमा, तो ये क्या है? मुख उपमेय है। अच्छा, मैंने सारोपा में क्या बताया था कि उपमेय और उपमान दोनों मौजूद होंगे, उपमेय और उपमान दोनों मौजूद होंगे। तो यहां मुख चंद्र है, मुख यानी क्या है? उपमेय, चंद्रमा क्या है? उपमान। इसका मतलब ये हो गया सारोपा का उदाहरण। बीती विभावरी जागरी अंबर पनघट, ये देख लीजिए, यहां पर उपमेय और यहां पर उपमान दोनों मौजूद हैं। ताराघट उषा नागरी, ये लीजिए ताराघट और ये लीजिए, यहां पर भी उपमेय उपमा, उपमेय और उपमान संबंध है, और यहां पर भी उपमेय और उपमान संबंध है। तो जहां पर उपमेय और उपमान दोनों होते हैं वहां क्या होती है? सारोपा लक्षणा होती है। तो सर आप पढ़ा तो गौणी रहे हो, अरे सारोपा है किसका भेद? गौणी का ही तो है। मैं ये सारे उदाहरण गौणी के बोलूं चाहे सारोपा के बोलूं, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, क्योंकि गौणी के दो भेद हैं, गौणी का दो भेद है, सारोपा लक्षणा। ठीक है, जब किसी पद में उपमेय और उपमान दोनों का शब्द द्वारा निर्देश करते हुए अभेद आरोप बताया जाता है तो वहां सारोपा लक्षणा मानी जाती है। अभी हमने जो कहा था कि मुख चंद्र है, वो किसका उदाहरण है? वो इसी का तो उदाहरण है। और ये खुद किसका उदाहरण है? ये गौणी लक्षणा की भेद है। जैसे मैंने कहा शेर शिवाजी, शेर शिवाजी ने पल में अफजल, अफजल गज को मारा। शेर शिवाजी ने, शेर शिवाजी ने पल में अफजल गज को मारा, मैंने एक उदाहरण लिख दिया। यानी शेर शिवाजी, तो ये शेर क्या है? उपमान है। शिवाजी क्या है? उपमेय है। इन्होंने क्या किया? अफजल उपमेय और उपमान क्या है? ये रहा। तो यहां पे दोनों में उपमेय और उपमान दोनों आए हैं, तो ये किसका उदाहरण हो जाएगा? सारोपा हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही देखो उदाहरण एक आता है, क्या आता है? उदित, उदित, उदित उदयगिरी, उदित उदयगिरी मंच पर रघुवर बाल पतंग। उदित उदयगिरी मंच पर रघुवर बाल पतंग। तो यहां पर उदित उदयगिरी मंच, तो उदयगिरी पर्वत को क्या बताया है? मंच बताया है। उदयगिरी पर्वत को क्या बताया है? उदयगिरी पर्वत को बताया मंच। और रघुवर को क्या किसके समान बताया? बाल पतंगे के समान बताया। तो यहां पर उपमेय और उपमान दोनों मौजूद है, और जहां उपमेय और उपमान दोनों मौजूद होते हैं वहां कौन सी लक्षणा होती है? सारोपा लक्षणा होती है। और सारोपा ऑप्शन में नहीं होगा तो कौन सी होगी? वो होगी गौणी। अगर ऑप्शन में सारोपा नहीं है तो फिर ये गौणी के भेद हैं, क्योंकि गौणी के दो भेद हैं, सारोपा और साध्यवसाना। तो बात समझ में आ गई। सारोपा में ध्यान रखें उपमेय और उपमान दोनों होते हैं। इसके अलावा मैंने आपको बता दिया कि रूपक अलंकार जहां होता है वहां पर क्या होती है?
वहाँ सारोपा लक्षणा होती है। इसके अलावा आपको कुछ बताने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब आइए साध्य अवसाना। साध्य अवसाना लक्षणा में क्या होता है, जब किसी पद में केवल उपमान, बस इस चीज को समझ लो यार, इससे इजी आप खुद बता दो, मुझे नहीं लगता। आ, ये एक ऐसा टॉपिक है जो मुझे कभी भी अच्छा यूट्यूब पे नहीं मिला था, कभी मुझे किसी किताब में अच्छा नहीं मिला था। मतलब आपको पता है, जो लोग कहते हैं ना मेहनत से कुछ नहीं होता, भाग्य से ही होना चाहिए, मैं उनको एक बात कहना चाहता हूं कि जो मेहनत करते हैं ना, भाग्य उनका अपने आप साथ देता है। आप, मैं एक छोटा सा उदाहरण बताता हूं आपको, छोटा सा उदाहरण, आप, आप इस चीज को मानेंगे भी और यकीन भी करेंगे। देखो एक्चुअली क्या है, हाँ हम्म हाँ ठीक है, मैं कुछ बताना चाह रहा था, मैं भूल गया। ठीक है ठीक है ओके, मैं बताऊं आपको। अभी जैसे चालीस दिन मिले थे 2nd Grade के दौरान, तो 2nd Grade के दौरान चालीस दिन मिले थे तो बहुत से अभ्यर्थियों ने तैयारी की थी और बहुत से अभ्यर्थियों ने तैयारी नहीं की थी, बल्कि तैयारी करने वाले कम स्टूडेंट थे। तो जब रिजल्ट आया तब लोग स्टेटस लगाते थे इस प्रकार से कि है ना, मतलब किस्मत ही है, मतलब हमारी तो किस्मत ही खराब है, हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ, मतलब पेपर रद्द हो गया, ये हो गया, मतलब दोष देने लगे। एक बात बताता हूँ, आपको चालीस दिन मिले, आपका सिलेक्शन हो नहीं हो, आपको मेहनत करनी चाहिए थी, आपको मेहनत करनी चाहिए थी, आपने मेहनत नहीं की इसलिए आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। इन चालीस दिनों में जिन्होंने मेहनत की और जो पहले पिछली जब पेपर रद्द नहीं हुआ तब वो बाहर हो रहे थे, लेकिन इन चालीस दिनों में उन्होंने जी जान लगाया, उनका दो गुना में सिलेक्शन हो गया। तो आप कैसे कह सकते हो कि मैं किस्मत ने साथ नहीं दिया? नहीं, आप मेहनत करते चालीस दिन, फिर किस्मत साथ नहीं देती ना तब मानते। लेकिन सर सारों का हुआ नहीं, मेहनत की, लेकिन वो टॉप मेहनत करके, मेहनत इंपॉर्टेंट है। और ये मैंने शब्द शक्ति जो टॉपिक है ना, इसको मेहनत से ही क्लियर किया। मतलब कितना अच्छा कर रखा है कि गौणी है प्रयोजनवती, भाई प्रयोजनवती है, क्या है? प्रयोजनवती, प्रयोजनवती है, उसकी भेद है गौणी। गौणी के दो भेद हैं, सारोपा और साध्य वसाना। बात समझ गए? सारोपा और साध्य, ये है रूपक और ये क्या है? लुप्तोपमा। बस खत्म कहानी। अब देखो रूपक का उदाहरण है वो सारोपा का भी है, गौणी का भी है और प्रयोजनवती का भी है। लुप्तोपमा का उदाहरण साध्यवसाना का भी है, गौणी का भी है और प्रयोजनवती का है। तो यानी आप लोग ऊपर से समझने की बजाय अगर नीचे से समझे डायरेक्ट कि सबसे पहले इसके भेदों को, भेदों की ओर चलते हैं तो आराम से समझ आ जाता है। अब जैसे साध्यवसाना में ये जो पॉइंट है ना, इस पॉइंट को अगर समझते हो तो बहुत बढ़िया है। केवल उपमान होगा, यानी अगर किसी पंक्ति में उपमेय मौजूद है ना, इसका मतलब क्लियर है कि वहां पे साध्यवसाना नहीं होगी, केवल उपमान होता है। मैं उसको उस तरीके से बताता हूं जैसे अभी हमने पढ़ा था, शेर शिवाजी ने अफजल गज को पल में किया पराजित। अब आप कहोगे सर पिछली बार तो अलग लिखा और अब अलग लिखा। देखो ऐसा ही है, याद आज उदाहरण बहुत से तो ना मैं खुद तोड़ मरोड़ के खुद ही कर देता हूं। ये जो है इसमें क्या है? उपमान है। ये क्या है? उपमेय है। ये क्या है? उपमेय है। ये क्या है? उपमान है। इसका मतलब यहां पे कौन सी है? सारोपा है। कौन सी है? सारोपा। ध्यान से समझना। अब देखो मैंने कहा कि शेर ने गज को किया पराजित। मान लो ये उदाहरण आ जाए कि शेर ने गज को किया पराजित, ठीक है, उस युद्ध भूमि के में, उस युद्ध भूमि के संदर्भ में। अब यहां पर ये मौजूद क्या है? बोला ये तो शेर। अब आपको पता है कि भाई ये शेर शब्द है वो किसके लिए आया है? शिवाजी के लिए आया है। लेकिन यहां पे ये शेर है क्या? उपमान है, क्योंकि उपमेय मौजूद नहीं था। यहां पे गज आपको पता अफजल के लिए आया। किसके लिए आया है? अफजल। लेकिन यहां अफजल मौजूद नहीं था और ये क्या है? उपमान। तो जब किसी पंक्ति में केवल उपमान आए और वो उपमान ही आपको उपमेय के रूप में संबोधित करवाए तो वहां पर हमेशा क्या होता है? साध्यावसाना। जैसे इसको देखो, पेट में आग लगी है, पेट में आग लगी। अब आप सीधा दिमाग में क्या आता है? सर ये तो रूढ़ा लक्षणा में भी जा सकता है, ये लक्षणा शब्द शक्ति, इसीलिए तो बोल रहा हूं, मतलब ये टफ है साहब। आपको पता है लक्षणा शब्द शक्ति के लगभग साहित्य दर्पण में विश्वनाथ ने साहित्य दर्पण में 80 भेद माने और 80 में से याद रखें लगभग 16-17 भेद तो हैं रूढ़ा लक्षणा के। किसके हैं? रूढ़ा लक्षणा में। हिसाब से तो क्या होगा, पेट में आग लगी है तो इसका पेट में आग लगी, इसका मतलब पेट में जो है भूख रूपी आग, ये आग किसको संबोधित कर रहा है? ये आग क्या किसको संबोधित कर रहा है? भूख को संबोधित कर रहा है। पेट में आग लगी है मतलब सीधा क्या करना चाहते हैं? भूख। ये आग शब्द किसको संबोधित कर रहा है? भूख को। लाल पगड़ी आ रही है, ध्यान से समझना, लाल पगड़ी आ रही है तो यहां पे लाल पगड़ी मतलब क्या होगा भाई? कहना क्या चाहता है? सैनिक। क्या कहना चाहता है? सैनिक या पुलिस, कि पुलिस आ रही है। लेकिन यहां लाल पगड़ी उपमान है और यहां पे आग क्या है? ये एक तरह से उपमान, ये दोनों उपमान के रूप में आए हैं। किस रूप में आए? उपमान के रूप में। कि सर ये थोड़ा थोड़ा सेट नहीं बैठा, चलो मैं बताता हूं, सेट बैठाता हूं अभी। देखो सेट बिठाते हैं थोड़ा सा, जैसे एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं अपन, उससे आप काफी, हाँ उदाहरण ये लेते हैं, भाले आए, भाले आए जब वहां चलने लगे घनघोर। अब मुझे बताओ, क्या भाले खुद आकर चलने लग सकते हैं क्या? कि भाले आए, भाले आए जब वहां चलने लगे भाले, इसका मतलब हुआ कि भाले जो हैं, मतलब, भाले, मतलब भाले लिए हुए सैनिकों की बात हो रही है ना भाई, सैनिक ही तो लिख रहे हैं भाले। लेकिन अब कहोगे सर ये तो फिर वो सुद्धा में चली जाएगी, भाले आए हैं भाले के लिए, नहीं, बात को ध्यान से समझें। यहां पे भाले शब्द जो है ना वो सैनिकों को ही संबोधित कर रहे हैं कि सैनिक आए जब वहां लड़ने लगे घनघोर। यहां पे भाले शब्द जो है वो सैनिक के लिए ही आए हैं, सैनिक रूपी भाले, शेर जो सैनिक भाले, पुलिस भाले, मतलब सैनिक भाले। यहां भाले जो है वो सैनिकों के लिए संबोधित कर रहे हैं। ये भाले जो हैं वो किस शब्द की ओर संकेत कर रहे हैं? बोला सैनिक की ओर कर रहे हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। जैसे वो शेर शब्द था, किसको संकेतित कर रहा था? शिवाजी को। यहां आग शब्द किसको संकेतित कर रहा है? भूख को। लाल पगड़ी किसको संकेतित कर रही है? पुलिस को। मैं इसको आ, समझा, सरल समझाने का प्रयास करता तो मुझे दिक्कत आती कि ये कैसे समझाया जाए। मैंने इस साध्यवसाना को एक नाम दे दिया, सांकेतिक लक्षणा। मैंने ये नाम दे दिया सांकेतिक लक्षणा, मेरे खुद के पर्सनल है, ये किसी किताब का नहीं है। सांकेतिक लक्षणा यानी जब वहां, जब किसी, जब किसी पंक्ति में कोई एक शब्द आए, वो शब्द किसी और की ओर संकेत करे, यानी वो शब्द उपमान के रूप में आए और वहां पर किसी उपमेय की ओर संकेत करेगा, तब वहां क्या होगी? साध्यवसाना होगी। आग किसकी ओर संकेत कर रही है? भूख। लाल पगड़ी किसकी ओर संकेत कर रही है? पुलिस। भाले किसकी ओर संकेत कर रहे हैं? मतलब सैनिकों की ओर संकेत कर रहे हैं। ये सबसे बड़ा मुझे उदाहरण लगा साध्यवसाना का, सबसे बेस्ट उदाहरण मुझे लगा। जैसे मैं आपको और बताता हूं, आ, हाँ ये तो उसमें भी आ जाएगा, है ना, लाल पगड़ी आ रही है, ठीक है। अब ये सर, ये हमने उदाहरण जो है वो वहां देखा है सर, ये उपादान में देखा है।
उपादान लक्षणा में देखा है। आप बोलोगे उपादान लक्षणा में देखा है। तो अब आप सोचो, उपादान लक्षणा में देखा, आप सीधा बोलोगे। अब उपादान लक्षणा में बोल तो दोगे, लेकिन अब जैसे ही आप इसका भाले लिए हुए सैनिक करोगे तो ये किसमें चली जाएगी? ये उपादान में चला जाएगा। लेकिन जब भाले संकेत करेंगे सैनिक की ओर, तब किसमें चले जाएँगे? अगर भाले आए जब वहाँ आपने उपादान लक्षणा में देखा है, तो फिर आपने लाल पगड़ी वाला कहाँ देखा है? बोलो सर लाल पगड़ी वाला साध्य अवसान में देखा है। तो जब लाल पगड़ी आ सकती है तो भाले क्यों नहीं आ सकते? तो सर ये तो समझ आएगा, समझना पड़ेगा कैसे। अब मैं इसका एक उदाहरण और दूँगा, वो उदाहरण इस प्रकार दूँगा। आपने पीतांबर शब्द पढ़ा है? बोला सर हाँ, समास के अंदर हम पीतांबर पढ़ते हैं, बिल्कुल पढ़ते हैं सर। तो आप पीतांबर शब्द को बहुव्रीहि में भी पढ़ते हो और कर्मधारय में भी पढ़ते हो। बोला बिल्कुल सर सही बात है, कर्मधारय में पढ़ते हैं और बहुव्रीहि, लेकिन क्या किस तरह से पढ़ते हो? बोला सर विग्रह के आधार पर, जैसा विग्रह करेंगे वैसा ही हम क्या करेंगे, उसका नामकरण। अगर हम कर देंगे पीला है जो अंबर, तो तो हम इसको दे देंगे कर्मधारय में, और हमने कह दिया पीत है अंबर जिसके अर्थात वह, तो ये चला जाएगा बहुव्रीहि में। तो इसका मतलब इस शब्द को आप दोनों में काउंट करते हो सिर्फ विग्रह के आधार पर। ठीक वैसे ही यहाँ अगर आप भाले संकेत करेंगे सैनिकों की ओर तो यह जाएगा साध्यवसाना में, और अगर भाले लिए हुए सैनिक तब यह चला जाएगा किसमें, उपादान लक्षणा में चला जाएगा। इसमें और कोई भेद नहीं, क्योंकि ये दोनों ही भेद जो हैं वो हैं तो किसके ऊपर से किसके भेद आ रहे हैं, प्रयोजनवती के ही भेद आ रहे हैं। लेकिन खैर इसको और आगे क्लियर करते हैं साध्यवसाना। तो अब आपको वहाँ तक कितना समझना था, पहले वहाँ तक समझते हैं। आपको गौणी जो समझी, गौणी के दो ही भेद हैं। कौन से दो भेद हैं? दो भेद हैं। पहला सारोपा, मैं बार बार रिवाइज रिवाइज करूँगा। सारोपा मतलब उपमेय और उपमान, और साध्य वसाना, साध्य वसाना मतलब केवल उपमान। साध्य वसाना मतलब क्या हो जाएगा, केवल उपमान हो जाएगा। ये इतना समझ आपको आना बहुत जरूरी है। अगर ये इतना समझ नहीं आएगा ना तो फिर आपको थोड़ी सी दिक्कत भी महसूस होगी ही होगी। बात समझ आ गई। अब अपन पढ़ेंगे शुद्धा लक्षणा। शुद्धा लक्षणा में क्या होता है, मुख्यार्थ में बाधा उत्पन्न होती है, मुख्यार्थ में बाधा उत्पन्न होती है, और जब किसी मुख्यार्थ में बाधा होने पर सादृश्य के अतिरिक्त अन्य संबंधों के द्वारा जब उसे ग्रहण किया जाएगा तो वहाँ शुद्धा लक्षणा होगी। कौन सी लक्षणा होगी? शुद्धा लक्षणा। तो सर अतिरिक्त संबंध और कौन कौन से होते हैं, ये देखो यहाँ मैंने लिख रखे हैं, सामीप्य संबंध, तारतम्य संबंध, ये संबंध होते हैं। लेकिन सादृश्य संबंध नहीं होगा। बोला सर सादृश्य संबंध क्यों नहीं होगा? सादृश्य संबंध इसलिए नहीं होगा क्योंकि वो जहाँ होगा वहाँ गौणी लक्षणा होती है। गौणी लक्षणा कैसे होती है सर? सारोपा और लुप्तोपमा में होता है सादृश्य संबंध।
मुख्य रूप से, लेकिन सादृश्य होता है सारोपा में, इसलिए यहां पर नहीं होगा। यहां पर जैसे मुख्यार्थ में बाधा होगी लेकिन संबंध सामीप्य होगा। जैसे मेरे सिर पर क्यों बैठते हो, क्या कभी कोई व्यक्ति सिर पर बैठ सकता? नहीं बैठ सकता, यानी बहुत पास बैठ रहे हो। पानी में घर बनाया है, क्या किसी व्यक्ति का पानी में घर बन सकता है? बोला नहीं बन सकता। तो इसका मतलब पानी मतलब किसी नदी या तालाब के किनारे, नदी या तालाब के किनारे बनाया है, बिल्कुल यही कहना चाहते हैं। वह मेरे लिए राजा है, क्या कोई व्यक्ति एक व्यक्ति के लिए राजा हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो आपने इसमें कौन सा संबंध लिया? तात्कर्म्य संबंध लिया। कौन सा लिया? तात्कर्म्य संबंध लिया। तो ये संबंध आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे अब एक एक उदाहरण पढ़ते हैं, आ, जैसे जैसे हम्म, वो है ना, आंचल में है दूध, आंखों में है पानी, है ना, उसमें कुछ सामीप्य संबंध बताते हैं। आंचल में है दूध, आंखों में है पानी, तो उसमें बनाते हैं। तो वो भी किसका है? आ, वो पंक्ति मुझे याद नहीं आ रही है किस प्रकार से वो, हाँ, अबला जीवन, आपने देखा होगा ये उदाहरण, अबला जीवन हाय, अबला जीवन हाय तुम्हारी कहानी, इस प्रकार से ना, आंचल में है दूध, आंखों में पानी। तो वहां पर वो भी किसका उदाहरण है? शुद्धा लक्षणा का है। अब शुद्धा लक्षणा के दो भेद होंगे, उपादान लक्षणा और उपादान लक्षणा, और दूसरा भेद कौन सा होता है? आ, दिमाग से निकल गया, लक्षणा लक्षणा, उपादान लक्षणा और लक्षणा लक्षणा भेद होते हैं। आप इन दोनों भेदों को अब पढ़ेंगे, ये सारी चीजें वहां शुद्धा लक्षणा में जाएगी। उपादान लक्षणा में आपको मैंने बता दिया कि उपादान लक्षणा में जब किसी पद में मुख्यार्थ की तो बाधा उत्पन्न होगी होगी, लेकिन अर्थ ग्रहण करते समय भी शब्द का अपना अर्थ कभी भी मिस नहीं करेंगे। मैंने आपसे पहले बता दिया, सारा घर तमाशा देखने लग गया, तो यहां पे इसका मतलब होगा, इसका मतलब ये होगा कि सारे घर के लोग, सारे घर के लोग तमाशा देखने लगे। जैसे ये झंडे कहां जा रहे हैं, तो यानी झंडे लिए हुए लोग, झंडे लिए हुए लोग कहां जा रहे हैं, इस प्रकार से आएगा। ये ये किसके उदाहरण माने जाते हैं? ये इसी के माने जाते हैं। अब जो आपके आ रहे हैं ना, भाले प्रवेश कर रहे हैं, तो अब अगर मान लो यूं आ जाए ना, भाले लिए प्रवेश कर रहे हैं, तब निश्चित रूप से वहां पर कौन सी होगी? वहां उपादान लक्षण होगी, क्योंकि भाले खुद प्रवेश थोड़ी करेंगे। बात समझ गए? ठीक है। इसी तरह से आ, आ, मतलब जैसे जैसे भाले प्रवेश कर रहे हैं, और कोई उदाहरण, चलो और याद आ जाएगा उदाहरण। लक्षणा लक्षणा में क्या होता है? लक्षणा लक्षणा में यह होता है, जब किसी शब्द में लाक्षणिक अर्थ ग्रहण करते समय मुख्य अर्थ पूर्णतः क्या हो जाता है? लुप्त हो जाता है। जैसे कच समेट करी भुज उल्टी खये शीश पट डारी, काको मन बांधे न, काको मन बांधे न, ये जुरो बांधन हारी। तो एक बात सोचो, क्या मन बंध सकता है क्या? काको मन बांधे, मंद नहीं बन सकता। यानी इसका मतलब क्या होगा? वश में करना। क्या होगा? वश में करना। मन को नहीं बांधा जा सकता।
किसको नहीं बांधा जा सकता? मन को कभी भी नहीं बांधा जा सकता। क्या कहना, आप तो पूरे पंडित हैं। तो यहां पर अब पंडित जो शब्द है, अब ये क्या किया गया, एक तरह से व्यंग किया गया है। ये क्या किया गया है, एक तरह से व्यंग किया गया। मैं देखो उदाहरण और भी बताऊंगा आपको, अभी ऐसे जल्दबाजी मत करना। यानी हमने उस पर क्या, अरे तू तेरी बात छोड़, तू तो एकदम पंडित है, बस तेरे जैसा कोई पंडित है ही नहीं। कहने इसके में, इसके पीछे व्यंग्य क्या है, इसके पीछे व्यंग्य क्या है, मूर्ख का व्यंग्य है कि तू तो मतलब मूर्ख है, लेकिन तू जानबूझ के इस प्रकार साबित कर रहा है जैसे तू बड़ा विद्वान आदमी होगा। समझ के बाद। और <clears throat> हाँ, इसके अलावा जैसे लक्षणा लक्षणा का, हाँ अच्छा लक्षणा लक्षणा और बताता हूँ। जैसे अब जो उदाहरण है, कौन सा उदाहरण, जैसे अबला जीवन, अबला जीवन तुम्हारी यही कहानी, ठीक है, आंचल में है दूध, आंचल में है दूध, आंखों में पानी, ये उदाहरण भी है, मतलब इसी का आंखों इसमें आ, पानी, ठीक है, आंचल में है दूध और आंखों में है पानी, ये उदाहरण है। अब यहां पे आंचल में दूध यानी यहां पर स्तन की बात की गई है, ठीक है, लेकिन यहां पर एकदम पूरा आंचल शब्द ही क्या हो जाएगा, हट जाएगा। इस कारण से इसमें भी कौन सा उदाहरण है, लक्षणा लक्षणा सब शक्ति मानी जाएगी। ये भी बात समझ में आ गई। इसके अलावा जैसे नया और कोई उदाहरण जैसे पीछे अपन करके आए हैं, पीछे कोई बढ़िया सा उदाहरण अगर किया हो तो शायद याद आ जाए। साध्य अवसाना में चलता हूँ, आपको साध्य अवसाना मुझे पता है, मुझे ऐसा लग रहा है, मुझे लग जाता है वैसे सांकेतिक लक्षण कि आपको कहाँ दिक्कत आ सकती है, तो इसलिए आपको साध्य अवसाना में थोड़ा एक बार और बता देता हूँ, फिर मैं एक बार आपको सारणी पे वापस ले जाऊंगा, ठीक है, सारणी पे वापस ले जाऊंगा ताकि आपको दिक्कत नहीं हो, क्योंकि ये बताना बहुत जरूरी है, नहीं बताया जाएगा ना तो गड़बड़ हो जाएगी आप लोगों। हाँ, जैसे आप एक इस चीज को यूं समझें कि मैं एक उदाहरण लिखता हूं कि कलियों को उन्मुख देखा, कलियों को ध्यान से समझना, उन्मुख देखा, बात अगर आप समझ लोगे इस उदाहरण से बेस्ट मुझे कोई उदाहरण नहीं मिलता। सुनते हैं वे करुण कहानी, सुनते हैं वे करुण कहानी, कलियों को उन्मुख देखा, सुनते हैं वे करुण कहानी। अब यहां कलियों की बात किससे हुई है वो अब फिर देखा उड़ जाते भी, फिर हमने उनको उड़ जाते हुए भी देखा है, फिर देखा उड़, फिर देखा उड़ जाते भी हैं, और फिर देखा उड़ जाते मधुकर को कर मनमानी, फिर देखा उड़ जाते भी हैं मधुकर को, हाँ, उड़ जाते भी, अच्छा ये है नहीं आएगा, उड़ जाते भी मधुकर को कर मनमानी, कर मन मानी। अब इसको मुझे मान लो ये कहीं हिंदी अर्थ नहीं मिला, लेकिन मैं इसको बहुत बढ़िया तरीके से बताऊं। कलियों को उन्मुख देखा, सुनते हैं वे करुण कहानी, फिर देखा उड़ जाते भी मधुकर को कर मन। भंवरा, भंवरा कली पर तब तक रहता है जब तक उसका र, मतलब वही बात है कि भंवरा जो फूलों का रस चूसता है। यहां पर ये जो मधुकर शब्द आया है और यहां पर ये जो कली आया है, क्या ये केवल कली के लिए आया है और क्या ये केवल भंवरे के लिए आया? नहीं, मधुकर भंवरा है, कली नहीं। इसके पीछे कोई गहरा अर्थ है, जैसे आंचल में है दूध आंखों पानी, इसके पीछे कोई ना कोई गहरा अर्थ है। और यहां पे ये कलियां जो है वो तो है मात्र उपमान, ये मधुकर है, ये मात्र है उपमान, लेकिन उपमेय मौजूद नहीं है। और उपमेय मौजूद नहीं है इसीलिए कहा है कि केवल उपमान। बात समझ गए? मतलब यहां पे ये कहना चाहिए, चाह रहा है, मैं, मैं जहां तक समझने का प्रयास कर रहा हूं इस को, कि ये मधुकर है ना किसी शोषक के बारे में आया है कि कोई शोषण करके चला गया। और ये जो कलियां है ना, यहां पे कोई भी जिसका शोषण किया गया है वो शोषित है। बहुत गहरी बात है। तब मुझे इससे बेस्ट उदाहरण साध्यावसाना का नहीं मिला जिसमें कहा जाए कि केवल उपमान मौजूद हैं। क्या है? केवल उपमान मौजूद है सिर्फ इसमें। अब देखो, मेरे लिए सबसे टफ जो था ना वो यही था। अभी तो मैं आपको क्लास खत्म नहीं हुई है, भागने की जल्दी मत करना। और देखो, जो अंत तक देखेगा क्लास वही फायदे में रहेगा, कोई बीच में अरे समझ नहीं आ रहा, क्योंकि कई बार क्या होता है, वो कहता है ना कि जो चीज उलझेगी नहीं वो सुलझेगी कैसे। और अगर आप उलझन, उलझन से डरते हो तो आप जिंदगी में आगे भी नहीं बढ़ सकते। अब यहां पे साध्य केवल उपमान। अब आप चीज आपको समझ आई, आपको समझ क्या आई कि आपको समझ ये आया हाँ कि रूढ़ लक्षणा अलग है, रूढ़ लक्षणा बिल्कुल अलग है, मुहावरे लोकोक्तियां रूढ़ी पसंद। प्रयोजनवती में गौणी में, गौणी में थी सारोपा और साध्य, सारोपा मतलब रूपक अलंकार है, साध्यवसाना में केवल उपमान है। ये बात मैंने आपको बता दी, ये बात मैंने आपको बता दी। कहां बताई? ये बता दी, बता दी, ये सारोपा है, ये रही। इससे बेस्ट उदाहरण मुझे नहीं मिला। ये बात आप समझ गए साध्यवसाना के, जहां केवल उपमान आता है। बात समझ आ गई। और उदाहरण टेस्ट में बताएंगे। लेकिन अब देखो सुद्धा, सुद्धा में हमने पढ़ा, सुद्धा के दो भेद हैं। सुद्धा के एक भेद तो है, उसका नाम है उपादान। क्या लक्षण है? उपादान। और दूसरा नाम है लक्षणा लक्षणा। क्या है? लक्षण लक्षणा लिखा हुआ आता है, कोई बात नहीं, लक्षण लक्षणा, ठीक है। उपादान में क्या होता है? मुख्य अर्थ साथ में रहता है, मुख्य अर्थ क्या रहता है? साथ में रहता है। रहता है कि नहीं रहता है? बोला सर हाँ, सिर पर क्यों? आ, ये तो शुद्धा का उदाहरण है। हाँ, ये उपादान। तो सारा घर तमाशा देखने लगे, यानी सारे घर के लोग, ये झंडे लिए हुए लोग, ये भाले भाले लिए हुए लोग। तो यहाँ पे तो क्या होता है, साथ में रहता है। सर आप कुछ और उदाहरण बता सकते हो मुझे हमें, जिससे हमें उपादान लक्षणा समझ आ जाए? हाँ बिल्कुल बता सकता हूं, मैं बहुत जोरदार उदाहरण बता सकता हूं कि प्राण घन को स्मरण करो, प्राण घन को स्मरण करो, नयन झरते झरते। ये उदाहरण भी उपादान लक्षणा का माना जाता है। प्राण घन को, प्राण धन को स्मरण करो, नयन झरते झरते, नयन झरते, नय, दो बार लिखा, लिखा जाएगा वरना तुकबंदी नहीं बैठेगी। नयन झरते नयन झरते। मुझे एक बात बताओ, यहां पर बाधा उत्पन्न हो गई मुख्यार्थ में, क्या वो हो गई कि साहब नयन कैसे झर सकते हैं, नयन नहीं सकते। इसका मतलब नयनों से आंसू झर रहे हैं। तो इसका मतलब देखो मुख्यार्थ जो है ना वो हटा नहीं है, बल्कि उसके साथ रहा है, नयनों से आंसू झर रहे हैं। ये देखो, इससे बेस्ट उदाहरण मुझे उपादान लक्षणा का नहीं मिला कि जबरदस्त उदाहरण दे दिया, हालांकि ये भी अच्छे थे लेकिन ये भी उदाहरण मुझे दे दिया। फिर किसी ने कहा कि सर एक उदाहरण और दे दो मुझे तो सर मजा आ जाए, आप उदाहरण दे सकते हो? तो मैंने कहा चलो एक ट्राई कर लेते हैं। बोला सर ट्राई कीजिए देखते हैं। तो मैंने कहा नीरव रजनी में प्रशांत, क्या है? नीरव रजनी, देखो शांत रजनी में प्रशांत, ध्यान से समझना, नीरव रजनी में प्रशांत, लाइन भी अच्छी है, ठीक है ना, और बहुत सरल लाइन है। सोया है सारा ग्राम और प्रांत। मुझे बताओ क्या कहीं पर कोई गांव, सारा गांव या प्रांत जो है वो सोया हो सकता है? बोला सर बिल्कुल नहीं हो सकता, यानी सारे गांव के लोग, प्रांत के लोग सोए हुए हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि उपादान लक्षणा के अंदर जो मुख्यार्थ जहां बाधा उत्पन्न हुई ना, उसका अन्य अर्थ ग्रहण किया, किंतु वो मुख्यार्थ हटेगा नहीं, वो भी उसके साथ साथ जुड़ा रहेगा। ये होती है उपादान लक्षणा। क्या होती है? उपादान लक्षणा। और लक्षण लक्षणा क्या होती है? जहां पर मुख्यार्थ जो होगा वो पूरा हट जाएगा। क्या होगा? पूरा हट जाएगा, बल्कि वहां पर एकदम नई चीज आ जाएगी। क्या आ जाएगी? नई चीज। जैसे आ, कोई उदाहरण, इसका कोई उदाहरण अबला जीवन वाला था मेरे पास, तो ये मैंने आपको दे दिया। बस इसके मेरे पास तीन ही उदाहरण है, बड़े मतलब सरल ढंग के उदाहरण तीन हैं, बाकी आगे <clears throat> और भी आएंगे। तो देखो उम्मीद करता हूं मैंने समझाने का प्रयास बढ़िया किया।
लक्षणा के प्रयोजनवती और रूढ़ा, रूढ़ा मुहावरा, लोकोक्ति और प्रचलन या रूढ़ी के कारण जो बात होती है वो होती है। प्रयोजन किसी न किसी उद्देश्य से होते हैं, जैसे तुमने गंगा पर घर क्यों बनाया, ये हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, तो गंगा पर तो घर बने, गंगा के पास क्यों बनाया, तो इस तरह से होते हैं, ठीक है। प्रयोजनवती के दो भेद होते हैं, गौणी और शुद्धा। गौणी के दो भेद होते हैं, सारोपा, साध्यवसना। सारोपा यानी उपमेय उपमान दोनों, साध्यवसना यानी केवल उपमान, और शुद्धा होती है जहां उपादान और लक्षणा लक्षणा। उपादान में मुख्य अर्थ साथ रहता है, लक्षणा लक्षणा में उप एकदम मुख्य अर्थ एकदम हट जाएगा, उसकी जगह पूरा का पूरा, जैसे हटते नहीं, हटते नहीं है ये विषधर, वो है ना विषधर हटते हटाए, है ना, विषधर यानी पूंजीपतियों के लिए आया है। तो वो उदाहरण मैं टेस्ट में जब दूंगा तब करवा दूंगा। तो उम्मीद है क्लास समझ आई होगी, अच्छी लगी होगी, और मेरा जो सार्थक प्रयास था वो एकदम सार्थक सिद्ध हुआ होगा। किसी को नहीं समझ आई हो फिर भी थोड़ा बहुत कमी रह जाती है, इस क्लास को एक बार दोबारा दो की स्पीड से देख लेना, जरूर जरूर समझ आएगी। बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर। और टेस्ट का मैंने रिजल्ट बताया नहीं है छठे का, <clears throat> और सातवां मैंने अपलोड मैंने कर दिया है, तो आप उस टेस्ट दे सकते हैं। आपके पास आराम से कल तक का पूरा समय है, और जो कल टेस्ट अपलोड होना था वो अब प-, परसों कर देंगे, ठीक है। थोड़ा सा लेट हुआ उसके लिए मैं पहले से ही क्षमा चाहता हूँ, क्योंकि टेक्निकल मिस्टेक मेरे हाथ में नहीं रहती, फिर भी जल्द से जल्द प्रयास सही करेंगे, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर, शुभ दिन, शुभ रात्रि।